Hi guys, welcome back to my channel, I hope you all are doing well So, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ quickly एक book का flip through review देने वाली हूँ हर page को मैं turn करके आपको दिखा दूँगी कि इस book में क्या-क्या है जिससे आपको समझ में आएगा कि इसकी educational value आपके बच्चे के लिए है की नहीं होता क्या है कि जब भी आप website से या फिर online किसी book को लेती हो तो बहुत पार ऐसा होता है कि उस book की information जो है image की रूप में बहुत limited होती है कई बार ऐसा होता है कि उसका front and back का ही image है actually book के अंदर क्या है ये useful है की नहीं ये जब तक book हमारे हाथ में नहीं आती हमें समझ में नहीं आता और 90% books are non-returnable so आप उसे return में नहीं कर सकते so मेरे पास बहुत अच्छा collection है because I am homeschooling my 3-year-old और tracing के related, alphabets के related, picture books जो है so इसी तरह से मैं एक separate playlist बना रहे हूँ जिसमें मैं बहुत सारी books को separately so definitely इसे छोटे-छोटे videos मैं आपको दिखा दूगी कि इसमें क्या है so आप खुद रिसाइट कर पाओगी कि ये particular book आपके बच्चे के लिए useful है की नहीं आपको एक थोड़ा छोटा सा review मिल जाएगा so चलिए आज ये पहला book है और इसी से मैं बारी-बारी से आपके साथ ऐसे videos शेयर करूँगी so this is a wipe and clean workbook to teach your pre-schooler about numbers so जब भी बच्चे को हम लिखना सिखाते हैं so उससे पहले pre-writing skill होती है and that is to trace all the numbers so ये एक wipe and clean book है इसमें एक erisable marker भी मुझे मिला है numbers की साथ हर पेच पर उसकी corresponding images भी है and these images are real so along with tracing your child can also practice counting so basically this is a very useful book because आपकी home schooling journey में जब आप बच्चे को numbers को लिखना सिखाते हैं ट्रेस करना सिखाते हैं उसकी direction जो है वो सिखाते हैं so इसमें थोड़ा time लगता है बच्चे दीरे दीरे स्किल को master करते है so इस तरह की जो books होती है use and wipe इसकी कारण बच्चे इसे बार-बार reuse कर सकता है so यहाँ पे basic book होने की कारण यहाँ पे 1 to 20 तक के numbers है and उसके बाद इसमें कुछ 2-3 activities है यहाँ पे number trail करके एक activity है जहाँ पे बच्चे को इस तरह से trace करके ढूणना है कि वो कहाँ पे जाएगा then कुछ ladybugs है और उसको count करना है उनके spots को यहाँ पे number 6 दिया है so बच्चे को chin ladybugs basic spots है उसको circle करना है then matching numbers का भी एक activity है और यह basic होने की कारण देखिए आप यहाँ पे 2 ही activity है so यह basic ups start करेंगे इस तरह की activities है उसके बाद आप बच्चे को worksheet से सिखाएंगे so I think this is a very useful book झाल झाल